नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके यूटूब चैनल सिक्षा सास्त्री में एक बार विर से मैं हाजिर हूँ आपके समक्ष सिक्षा की आउधारणा तथा अर्थ को लेकर पिछले वीडियो में मैंने आपको New Policy of Education पराधारित बीए एजुकेशन फर्स सेमिस्टर के सेलिबस के बारे में विस्तार से समझाया था आज हम सम्मिलकर सिक्षा की आउधारणा एवं अर्थ के बारे में अध्यन करेंगे सरवपुर्थम हम सिक्षा की आउधारणा की अंतरगत सिक्षा के साब्दिक अर्थ की तरब चलते हैं सिक्षा सब्थ संस्कृत भाषा के सिक्ष धात्व में और प्रत्य जोड़कर बनाएं जिसका अर्थ होता है सीखना तथा सिखाना शिक्षा का अर्थ सिखने और सिखाने से है रगवंश महाकावी में काली दास ने सिक्षा को इनी दोनों अर्थों के रूप में प्रयोग किया है सिक्षा के अन्य समनार्थी शब्द में विद्या और ज्यान आती है विद्या सब्द भी संस्कृत भाषा के विद्धातों से बना है जिसका अर्थ होता है जानना या पता लगाना इसी प्रकार सिक्षा के अन्य समनार्थी शब्द ग्यान का उध्व संस्कृत भाषा के ग्याधातों से हुआ है जिसका और्थ है जानना, बोद करना, साक्षात अन्भो तथा प्रकाश्वान होना सिठ्षा शब्द सामानी और्थों में संस्क्रित भाशा के गंतों में सीखने और सीखाने के संदर में प्रयोग हुआ है जबकि विद्यासब्द प्रारंब में सिक्षा के समनार्थी के रूप में परंतो कालांतर में पाठिक्रम के लिए रूड हो गया है विद्याओं के कई प्रकार संस्कृत गंतों में बताये गए हैं जिन में से एक विद्या आत्म विद्या भी है इसी प्रकार ज्यान का तात्पर किशी शाखा विशेश में आचार अथो मास्टरी हासिल करना से है ज्यान सब्द का विश्तित विवेचन संस्कृत साहित्त में मिलता है इसका तात्पर सिर्फ सूचनाओं या तत्थों के संग्रह मातर से नहीं है बलकि ज्ञान का तात्वर बोध से तथा अनुभव से है संस्कृत भाषा में विद्या सब्द के लिए आया है विद्या ददाति विन्यम अर्थाथ विद्याशे विन्य की प्राप्ति होती है इसी प्रकार ज्यान सब्द के लिए आया हुआ है ज्यानम मनुजश्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्यत्य जाखे एजुकेटम वर्ड से होये। इजुकेटम दो सब्दों का योग है। जिसका पहला सब्द इपता दूसरा ड्यूको एक अंधर से अंदर से दूको काताद पर है। बाहर की ओर ले जाना अत्वा आगे बढ़ाना अहे। इस प्रकार एजुकेशन सब्द का अर्थ हुआ अंदर से बाहर की और प्रकटन सौमी विवेकानन्द ने तथा अन्य भारती दार्षनिकों ने सिक्षा को इसी संदर्भ में परिभासित किया है विवेकानन्द के अनुसार सिक्षा मनुष्य की अंतर नहीं छमता की अभिव्यक् लामबंदित दो और शब्द लेटिन भासा में मिलते हैं कि जिने हम एजुकेशन और एजुसियर के नाम से जानते हैं एजुकेशन सब्द का तातपर होता है नियुकेशन सब्द का तातपर है नुआउटट टू ड्रायओट टो भरिंग फोर्थ झाल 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 व्यापकर्थ में सिक्षा, आपचारिक, अनपचारिक और निरपचारिक तीनों प्रकार से ग्रहड की जाती हैं इसी संद्दर्व में के ब्रतिक अनुह उसके भंडार में व्रिद्धी करते हैं सिक्षा को कि अव्रिद ओर प्रिद्धि लाओ देगा सब्सक्राब ilा रिष dua के साथ जो भी प्रयास करते हैं सिक्षा ग्रहड करने के लिए उन सभी सक्तियों को विक्षित करने के लिए करते हैं और अपनी छमताओं को विक्षित करने के लिए करते हैं वे सभी सिक्षा के अंतरगत ही आती हैं इसी संदर्भ में जी एच हामसन के अनुसार सिक्षा एक व आपाओ, बालक के चाओ कर अएलो काओ, बालक के खेखतेंपेंट लिए इालक के नाओ उतले कि ओॅोराओ युट अहार के माओ आप शेखंगें Just tell me that I can't Just tell me that I can't Just tell me that I can't Just say anything negative Cause I just wanna hear it out your mouth, yeah Give me fuel, it's a tool that I use To go ahead and run my f***ing mouth, yeah I take shots, I take loss, I make shots, I miss lots I tell you get big pots, you get yachts You swing lots and pop off a big shot I ain't done chasing Got big dreams, bigger things impatient Who's at the top think they need replacement? Who's at the top think I'm gonna erase, let face it I don't give up quick, I don't give up s*** I won't give up this Cause I know that I want it, know that I'm on it I'll make it, I promise You don't wanna f*** with me